नमस्कार दोस्तों, Mayanagri में आपका स्वागत है। हाजिर हूं मैं आज एक दिलचस्प जानकारी के साथ। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखें और अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Dipika Chikhlia ने रामायण में सीता का ऐसा यादगार रोल निभाया था कि आज भी सब इन्हें इसी किरदार से पहचानते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक बार वो Mandakini की फिल्म के लिए ऑडिशन देने गई थी। दरअसल हम बात कर रहे हैं फेमस और दिवंगत निर्देशक raj Kapoor की ब्लॉकबस्टर फिल्म राम तेरी गंगा मैली की, जिसमें उन्हें ऑडिशन लेने के बाद कास्ट नहीं किया गया। आइए जानते हैं क्या था पूरा मामला। राम तेरी गंगा मैली में Mandakini ने अपनी खूबसूरती और एक्टिंग से बॉक्स ऑफिस पर तहलका मचा दिया था। फिल्म में उनके साथ raj Kapoor के सबसे छोटे बेटे राजीव कपूर नजर आए थे। लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि Mandakini वाले रोल के लिए दीपिका जब ऑडिशन देने गई तो उन्हें वहां से वापस भेज दिया गया। इस बात का खुलासा खुद दीपिका ने आज तक को दिए एक इंटरव्यू में किया था। उन्होंने बताया था कि जब मैं ऑडिशन के लिए पहुंची थी तो राज साहब ने मुझसे कहा था कि अच्छे घर की लड़की ये रोल नहीं कर पाएगी। दरअसल दीपिका को फिल्म का नाम सुनकर लगा था कि ये कोई धार्मिक फिल्म बनने वाली है, इसलिए वो इसके ऑडिशन के लिए चली गई थी। बता दें कि दीपिका इन दिनों एक्टिंग से दूर हैं, लेकिन वो सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव रहती हैं, जहां वो फैंस के साथ अपनी वीडियोस और फोटोज भी शेयर करती हैं। तो दोस्तों कैसी लगी ये दिलचस्प जानकारी हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। फिर हाजिर रहूंगा ऐसी ही एक नई और दिलचस्प जानकारी के साथ। बने रहिए Mayanagri के साथ। नमस्कार।